हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vinay Study Can में स्वागत है। दोस्तों, आप में से बहुत लोगों ने कमेंट करके कहा था कि सर लेक्चरर भर्ती होनी है, उसमें मैक्सिमम और मिनिमम आयु क्या होगी और किन लोगों को छूट मिलेगी, इससे संबंधित एक वीडियो बनाइएगा। तो दोस्तों आज का यह वीडियो इसी टॉपिक में है। तो दोस्तों आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ब्लॉगर पर भी फॉलो कर सकते हैं। ब्लॉगर पर दोस्तों आपको इससे संबंधित पूरी जानकारी मिलेगी। और दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सी, सीधी भर्ती के लिए जो पात्रता के नियम और शर्तें हैं उसके अंतर्गत हम देखेंगे आयु संबंधी जो पात्रता और शर्तें हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपकी आयु एक जनवरी 2019 के कंडीशन में 21 वर्ष होनी चाहिए और 35 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए पात्र होंगे, है ना। बहुत सारे अभ्यर्थी जो है यही प्रश्न पूछते हैं कि सर आयु में कितनी छूट मिली है और किनको छूट नहीं मिली है, है ना। तो इसी टॉपिक में वे कन्फ्यूजन थे। और दूसरी बात दोस्तों, यदि आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ष वर्ग से संबंधित है तो आपके जो उच्चतम आयु है उसमें पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। तो इस प्रकार चालीस वर्ष कंप्लीट ना हो, है ना, तो तभी आप इसके लिए पात्र होंगे। महिलाओं के लिए दोस्तों दस वर्ष की छूट दी गई है उन्नीस सौ संतानवे के उपबंध के अनुसार, है ना। तो उच्चतम आयु जो पैंतीस है उसमें दस वर्ष की छूट है ना, तो पैंतालीस वर्ष है ना, पूर्ण ना की हो, चौवालीस वर्ष आप मान सकते हैं। और इसमें हैंडीकैप्ड या निःशक्त अभ्यर्थियों के लिए भी छूट दी गई है। ऐसे अभ्यर्थी के संबंध में भी छूट दी गई है जो अस्थायी या स्थायी सरकारी कर्मचारी रहा हो, उसके लिए भी आयु में छूट दी गई है। तो ऐसे अभ्यर्थी जो स्थायी या अस्थायी शासकीय सेवक हो उसे अड़तीस वर्ष की आयु तक छूट दी गई है। अड़तीस वर्ष से अधिक है तो वे पात्र नहीं होंगे। और ऐसे अभ्यर्थी जो अस्थायी रूप से पद धारण कर रहा हो उसे भी अड़तीस वर्ष आयु पूर्ण ना किया हो तभी छूट मिलेगा, मतलब सैंतीस वर्ष आप मान सकते हैं। उसके बाद ऐसे अभ्यर्थी जो छटनी किया गया शासकीय सेवक हो, है ना, और उन्होंने एक वर्ष या अधिकतम सात वर्ष तक कार्य किया हो, उसके लिए जो है तीन आ, साल की छूट दी गई है। और इसमें स्पष्टीकरण भी दिया है, छटनी किए गए शासकीय सेवक से अभिप्रेत है ऐसा व्यक्ति जो इस राज्य की अथवा की किन्हीं भी संगठक इकाइयों की अस्थायी सेवक सेवा में कम से कम छः माह की कालावधि तक निरंतर कार्य किया हो, है ना, और किसी रोजगार कार्यालय में अपना पंजीयन कराने या शासकीय सेवा में नियोजित हेतु अन्यथा आवेदन करने की तारीख से अधिक से तीन वर्ष पूर्व स्थापना में कमी किए जाने के कारण सेवामुक्त किया हो, है ना। तो आपने छः माह की कालावधि में निरंतर कार्य किया है तो आपको तीन वर्षों की छूट दी जाएगी। उसके बाद ऐसे अभ्यर्थी जो भूतपूर्व सैनिक हो, उसे अपनी आयु में से उनके द्वारा पूर्व में की गई संपूर्ण प्रतिरक्षा सेवा की कालावधि कम से कम अनुज्ञ किया हो तो उन्हें भी तीन वर्ष की छूट दी जाएगी, है ना। तो आपने यदि चौदह वर्षों तक वहाँ सेवा की है तो आपकी आयु चालीस वर्ष है तो आपको तिरालीस वर्ष तक छूट दी जाएगी, है ना। और इसमें और दिया गया है, स्पष्टीकरण दिया गया है कि भूतपूर्व सैनिक से अभिप्रेत है ऐसा व्यक्ति जो निम्नलिखित प्रवर्गों में से किसी एक प्रवर्ग का हो तथा जो भारत सरकार के अधीन कम से कम छः माह की कालावधि तक निरंतर नियोजित कर रहा हो और उसे किसी रोजगार कार्यालय में अपना पंजीयन कराने या शासकीय सेवा में नियोजन हेतु अन्यथा आवेदन करने की तारीख से अधिक से अधिक तीन वर्ष की पूर्व मितव्ययिता इकाई की सिफारिशों के परिणाम स्वरूप या स्थापना में सामान्य रूप से कभी कमी किए जाने के कारण छंटनी किया गया हो। तो इसमें दिया गया है ऐसे भूतपूर्व सैनिक जिन्हें समय पूर्व सेवानिवृत्त रियायतों के अधीन निर्मुक्त किया गया हो, ऐसे भूतपूर्व सैनिक जिन्हें दोबारा नामांकित किया गया हो, उन्हें जिन्हें अल्पकालीन वचनबद्ध अवधि पूर्ण हो जाने पर नामांकन की शर्तें पूर्ण हो जाने पर सेवामुक्त कर दिया गया हो। ऐसे भूतपूर्व सैनिक, सैनिक अथवा असैनिक जिन्हें उनकी संविदा पूरी हो जाने पर सेवा मुक्त किया गया हो, जिनमें अल्पावधि सेवा के नियमित कमीशन प्राप्त अधिकारी भी शामिल है। उसके बाद देखें, अवकाश रिक्तियां पर छः माह से अधिक समय तक निरंतर कार्य करने के पश्चात सेवा मुक्त किए गए भूतपूर्व सैनिक अधिकारी। ऐसे भूतपूर्व सैनिक जिन्होंने अशक्त होने के कारण सेवा से अलग कर दिया हो। ऐसे भूतपूर्व सैनिक जिन्हें इस आधार पर सेवा मुक्त किया गया हो कि अब वे दक्ष सैनिक बनने योग्य नहीं हों, मतलब जैसे कि चोट लगा हो, है ना, तो इस कंडीशन में गोली लगा हो, इस कंडीशन में, है ना, आप भी पात्र हैं। ऐसे भूतपूर्व सैनिक जिन्हें गोली लग जाने, घाव हो जाने के कारण चिकित्सीय आधार पर सेवा से अलग कर दिया हो, तो इस प्रकार जो है आपको छूट मिलेगी। उसके बाद देखिए, अस्पृश्यता निवारण नियम उन्नीस सौ चौरानवे के अधीन अंतर्जातीय विवाह प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत पुरस्कृत दंपति को स्वर्ण पति पत्नी के संबंध में उच्चतम आयु सीमा पाँच वर्ष तक शिथिल की गई है, छूट दी गई है। उसके बाद जिन्हें Chhattisgarh के पुरस्कार जैसे शहीद राजीव लोचन पुरस्कार, गुंडाधुर सम्मान, महाराजा प्रवीण चंद भंजदेव सम्मान तथा राष्ट्रीय युवा पुरस्कार प्राप्त अभ्यर्थी के संबंध में भी उच्चतम आयु की सीमा में पाँच वर्ष छूट दी गई है, है ना। और ऐसे अभ्यर्थी जो Chhattisgarh राज्य निगम मंडल के कर्मचारी हैं के संबंध में उच्चतम आयु अड़तीस वर्ष तक शिथिल की गई है। तो जो कर्मचारी हैं उनके लिए अड़तीस वर्ष तक मैक्सिमम कर दी गई है। स्वयंसेवी नगर सैनिक एवं नगर सेना के नाम पर कमीशंड अधिकारियों के संबंध में उनके द्वारा पूर्व में की गई इस प्रकार की नगर सेवा कालावधि के लिए उच्चतम आयु आठ वर्ष की सीमा अधीनस्थ रहते हुए छूट दी गई है, किंतु किसी भी दशा में उसकी आयु अड़तीस वर्ष नहीं होनी चाहिए, है ना। और इसमें देखिए, ऐसे अभ्यर्थी जिन जिन्हें उपरोक्त नियम के खंड एक के उपखंड ड के पैरा एक तथा दो में उल्लिखित आयु संबंधित रियायतों के अधीन परीक्षा चयन में प्रवेश दिया जाएगा, है ना। अब इसमें देखिए, यदि वे आवेदन पत्र प्रस्तुत करने के पश्चात या तो चयन परि चयन के पूर्व या उसके पश्चात सेवा से त्यागपत्र देता है तो वे नियुक्ति के पात्र नहीं होंगे। तथापि यदि आवेदन पत्र भेजने के पश्चात सेवा या पद से उसकी छंटनी कर दी जाती हो तो वे पात्र होंगे। किसी भी अन्य मामले में आयु सीमा शिथिल नहीं की जाएगी। विभागीय अभ्यर्थियों को चयन हेतु उपस्थित होने के लिए नियुक्त प्राधिकारी या प्राधिकारी की पूर्व अनुमति अभिप्राप्त करनी होगी। इसके बाद दिया गया है सामान्य प्रशासन विभाग के परिपत्र परिपत्र क्रमांक जो दिया गया है दिनांक 10 फरवरी 2006 के अनुसार शिक्षा कर्मी पंचायत कर्मियों को शासकीय सेवा में भर्ती के लिए उतने वर्ष की छूट दी जाएगी जितने वर्ष शिक्षाकर्मी पंचायत कर्मी के रूप में कार्य किया हो। इसके लिए छः माह से अधिक सेवा में एक वर्ष की सेवा मान्य की जाएगी। तो इसमें भी छूट दी गई है, है ना, और जितने वर्ष उन्होंने सेवा की है उतने वर्ष की उसके छूट दी जाएगी। उपरोक्त संवर्गों के किसी एक या एक से अधिक आधार पर छूट प्राप्त करने के उपरांत शासकीय सेवा में प्रवेश करने की अधिकतम आयु 45 वर्ष से अधिक मान्य नहीं होगी। तो आप देखें तो मिनिमम जो है 21 और आपको छूट जो दी जाएगी वो 45 वर्ष से अधिक नहीं दी जाएगी। तो आप ध्यान रखिएगा। उपरोक्त के अतिरिक्त आयु सेवा के संबंध में शासन के सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा समय समय पर जारी निर्देश के अनुसार लागू होंगे। तो ये परिवर्तन भी हो सकता है, लेकिन अभी के कंडीशन में जो है 45 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए, है ना। यदि आपने जो क्राइटेरिया दिया है उसमें आप मैक्सिमम जाते हैं तो वहाँ पर आपको 45 वर्ष से अधिक छूट नहीं दी जाएगी। और मिनिमम जो है एक जनवरी 2019 के कंडीशन में मिनिमम आयु आपका 21 वर्ष होना जरूरी है। तो दोस्तों इससे संबंधित बात क्लियर है कि यदि आपने शासकीय सेवा की है या शासकीय सेवा के रूप में कार्य कर रहे हैं या किया हो तो आपको जो मैक्सिमम आयु है वहाँ पर आपको 38 वर्ष और महिलाओं के लिए 10 प्रतिशत और तो चालीस पैंतालीस वर्ष महिलाओं के लिए, और सामान्य कंडीशन में देखा जाए तो उन एक जनवरी 2019 से 21 वर्ष और मिनिमम जो होंगे यही होंगे और मैक्सिमम होंगे 35 वर्ष से अधिक नहीं होना है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मुझे इस तरह सपोर्ट करते रहिएगा। और वीडियो की लिंक आप अपने दोस्तों तक शेयर कर सकते हैं। दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद। और दोस्तों इससे संबंधित और वीडियो आपको चाहिए तो आप ज़रूर एक बार कमेंट कीजिए, हम उसी टॉपिक में वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे। तो इस वीडियो से आपको समझ में आ गया हो कि आयु छूट में कितनी दी गई है और किसको कितनी छूट दी गई है, है ना। और इससे संबंधित आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो दोस्तों प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू दोस्तों।